कर लो अरमान, कर लो, जाओ रूही से ही शादी कर लो भाई, ये लड़की पागल है। यदि इसने सच में अभीरा को मार दिया तो क्या अभीरा का मरा हुआ मुंह देख पाओगे तुम? अभीरा को मरते हुए देख पाओगे? अभीरा को किसी मुसीबत में देख पाओगे? नहीं ना। तो तुम्हारे पास अरमान कोई ऑप्शन नहीं बचा है, रूही के साथ शादी कर लो। ये लड़की एक साइको किलर बन चुकी है, साइको पागल हो चुकी है तुम्हारे प्यार में, या फिर यूं कहें कि तुम्हारे प्यार में तो नहीं, लेकिन अभीरा के साथ ईगो की लड़ाई में ये भूल चुकी है कि वो तुमसे प्यार करती है, लेकिन इस प्यार के लिए वो किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती है। और अभीरा के साथ तो अभी उसके एक नई दुश्मनी बन चुकी है, वो है उसके बी नानू के साथ की अटैचमेंट। यानी अभीरा और बी नानू के बीच में, मनीष जी के बीच में जो अटैचमेंट बढ़ती जा रही है ना, उसे देखकर भी रूही को जलन सी होने लगी है। और कुल मिला के रूही के पास अभीरा को मारने के लिए, अभीरा को अपने रास्ते से हटाने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस है, बहुत सारे पॉइंट्स है। यदि इन किसी भी पॉइंट्स पर से एक भी पॉइंट्स पर रूही का खून खौल उठा, रूही का दिमाग खराब हुआ, तो अभीरा के साथ वो कुछ भी कर सकती है। और भाई मैं इस बात की पूरी गारंटी दे रहा हूं कि रूही वाकई अभीरा के साथ कर सकती है, लेकिन भाई अरमान ना अभी भी रूही को लेकर इतना श्योर नहीं हुआ है, क्योंकि अरमान को यह लगता है कि तुम फालतू की बातें कर रही हो रूही, तुम कुछ नहीं कर सकती हो, मुझे पता है। लेकिन अरमान को यह भरोसा कब होगा? जब वाकई अभीरा के साथ कुछ होगा। लेकिन अभीरा के साथ हो ना हो, लेकिन अरमान तुम्हारे साथ तो जरूर होगा, क्योंकि ये जो रूही है ना, तुम्हारी और अभीरा की शादी इतनी आसानी से नहीं होने देगी। और कहीं ना कहीं जो प्रेगनेंसी का रिपोर्ट है ना, इसके बारे में भी अब रूही खुद ही बताने वाली है। एक सूत्र की रिपोर्ट के मुताबिक ये बात सामने आ रही है कि अब ना रूही धीरे धीरे अपने सारे कर्म कांड बता देगी गुस्से में, जहां पे अरमान रूही का भांडा फोड़ करेगा। लेकिन इसके पहले बहुत देर हो जाएगी, जहां पर शादी के मंडप में अरमान अभीरा के पास पहुंच ही नहीं पाएगा, जहां पर अभीरा को सभी लोग ताने देंगे कि वो तुम्हें अकेला छोड़ रहा है, तुम उसके लिए आई तो हो, लेकिन वो तुम उसकी माँ, तुम उसको बच्चे बच्चे नहीं दे सकती हो, माँ का सुख नहीं दे सकती हो, संतान का सुख नहीं दे सकती हो, इसलिए अरमान नहीं आ रहा। ये सारी बातें बोल के ना सारे घर वाले, जैसे कि संजय बंसल भाई साहब, हमारी कावेरी पोद्दार जी, विद्या जी, ये लोग ना दोस्तों अभीरा का दिल दिमाग घुमाने की, डाइवर्ट करने की कोशिश करेंगे। ये कोशिश करेंगे कि अभीरा भी मंडप छोड़ के चले जाए, लेकिन अभीरा डट कर खड़े रहेगी और डंके के चोट पर अरमान का यकीन, अरमान का इंतजार करेगी और सभी को बोलेगी कि अरमान आएगा। लेकिन सवाल यह है कि अरमान क्या अभीरा को वाकई मुसीबत देख सकता है, और अरमान रूही को क्या जवाब दे रहा है, और रूही ने कैसे कैसे और नए कंडीशन रखे, आइए जानते हैं पूरे रिपोर्ट्स को, पूरी कहानी को आज के इस खास रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Times of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें दोस्तों Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि आने वाले ट्रैक की, तो रविवार को होने वाली है अभीरा और अरमान की शादी। आप सभी भी इन्वाइटेड है, मैं भी इन्वाइटेड हूँ भाई। हम लोग वर्चुअल एक वो बोलेंगे भाई, एक तरीके से अतिथि, हम यहीं से टीवी में ही देख लेंगे। और कहीं ना कहीं दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि अभीरा के चलते हुए, अभीरा और अरमान की शादी के चलते हुए रूही भाई कुछ ज्यादा ही साइको हो गई है। जैसे जैसे शादी की तारीख पास आ रही है वैसे वैसे रूही के अंदर दुश्मनी का मंजर खून खौलता जा रहा है। यानी कुल मिलाकर एक बात कह सकते हैं दोस्तों कि अब ना रूही पागल हो चुकी है और रूही को एक बात बखूबी समझ आ चुका है कि कुछ भी करके वो अभीरा और अरमान को एक नहीं होने देना चाहती है भाई। लेकिन इन सब में रोहित कहाँ है? रोहित, तुम्हें क्या अपनी पत्नी के ऊपर नजर नहीं है? भाई यहाँ पे आए हो, अरमान को तैयारी करा, एक बार तो देख लो कि तुम्हारी पत्नी क्या कर रही है। तुम्हारे कमरे में बैठकर दुल्हन के लिबास में तैयार हो रही है, मेकअप कर रही है, ब्लश ब्लश ला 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 ये सब कुछ कर रही है और तुम्हें पता ही नहीं है भाई। रोहित जाओ भाई, पहले रूही के ऊपर नजर गड़ाओ। यदि रोहित तुम अगर अपना किरदार अच्छे से निभा लिए, यदि तुम पति का रोल निभा लिए तो शायद अरमान अभीरा की जिंदगी बच सकती है। लेकिन रोहित को भी क्या ही करना भाई, उसे पता है कि कुछ भी हो जाए रूही को कुछ ना कुछ करेगी। रोहित को यह भी बात पता है कि रूही अरमान को नहीं भुला पा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अरमान को भुलाए ना भुलाए, लेकिन अभीरा को रूही अरमान के पत्नी के रूप में नहीं देख सकती है। आपको पता है एक और पॉइंट ये है कि भाई यदि अरमान किसी और लड़की से शादी कर ले जिसका कनेक्शन बी नानू के साथ ना हो, जो एक नई लड़की हो, तो भाई रूही एक हद के लिए कॉम्प्रोमाइज कर सकती है, लेकिन अभीरा के साथ ही अरमान की शादी होगी, ये बात रूही को हजम नहीं हो रही है और इसके लिए वो अभीरा और अरमान दोनों को नुकसान पहुंचाती है। और भाई इसने तो आज अल्टीमेट वार्निंग्स देना शुरू कर दिया, इसने तो भाई ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया, इमोशनल वाला गेम खेलना शुरू कर दिया और कहीं ना कहीं इसके पास वो सारे कार्ड्स, वो सारे पत्ते हैं जो एक एक करके वक्त आने पर फेंक रही है। पहले तो इसने प्रेगनेंसी का खेल खेला, झूठे रिपोर्ट्स बनवाए, जिसके बाद उसने क्या कुछ नहीं किया शादी खराब करने के लिए, संगीत खराब करने के लिए, भाई सब कुछ खराब करने के बारे में सारे पत्ते खेले। जब सारे पत्ते फीके पड़ गए, जब कोई भी पत्ता काम ना किया, जब कोई भी कार्ड अपना प्ले ना दिखा पाया, तो तब भाई इसने असली पत्ता फेंका और ये पत्ता था खुद दुल्हन बनकर सामने आना। बेशक ये बहुत बड़ी बात होती है कि भाई रूही तुम पहले से रोहित की पत्नी हो, उसके बाद फिर से तुम अरमान से शादी करने के लिए आगे आ रही हो, तो तुम इतनी बड़ी बेवकूफी करने जा रही हो। तुम्हें पता होना चाहिए कि भाई इंडियन लॉ के अनुसार, भारतीय संविधान के अनुसार एक के साथ जब शादी हुई तो दूसरे के साथ शादी करना है तो पहले अपने तलाक को तो तोड़ दो बहन, अपने शादी को तो तोड़ दो। नहीं, वो नहीं करना है। यहाँ तो बिग बॉस ओटीटी चल रहा है भाई, पायल कृतिका सभी को बीवी बनाकर अरमान मलिक है। अरे भाई कुछ भी हो रहा है भाई कहानी में। कुल मिला के देखो दोस्तों, वो उनकी निजी लाइफ है, मैं कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन अरमान अभीरा की निजी लाइफ के बारे में हम लोग रिव्यू दे रहे, रिएक्शन दे रहे, तो मैं आप लोग को बताऊं कि यहाँ पे ये नहीं हो सकता। रूही, तुम्हें इस चीज को जानना पड़ेगा कि रोहित के साथ तुम शादी के बंधन में बंदी हो। भाई रोहित मरा था एक टाइम पे लोगों के लिए, तुम्हारे परिवार के लिए, लेकिन रोहित की डेड बॉडी नहीं मिली थी, तो तभी तुम्हारी शादी अरमान के साथ हो रही थी। लेकिन अब जब अरमान के सामने, सारे घर वालों के सामने, तुम्हारे सामने रोहित खड़ा हुआ है, तुम ही तो उस रोहित को लेके आई थी ना, तो भाई अभी भी इस हिसाब से रोहित तुम्हारा ही पति है, रोहित की तुम अभी भी पत्नी हो। और इस लिहाज से देखा जाए तो तुम अरमान के साथ शादी किस लिहाज से करोगी? तुम्हारी शादी तो हो ही नहीं सकती। लेकिन फिर भी दोस्तों, जो पागल हो गया रहता है, जो प्यार में साइको हो गया रहता है, उसे कोई समीकरण नजर नहीं आता, उसे कुछ अच्छा बुरा समझ नहीं आता, क्योंकि वो सुना है ना कि everything is fair in love and war.
यही कुछ होने वाला। और भाई हमारी रूही को ये बात बखूबी पता चल चुका है कि कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, उसे कोई समझा नहीं सकता और ना ही वो समझने वाली है। भाई वो एक नए लेवल पहुंच चुकी है, उसके अंदर का ना ये जो दुश्मनी का मंजर है, एक अलग सा एक इमोशंस दिख रहे। और कहीं ना कहीं मुझे अब ऐसा लगता है कि भाई हमारी रूही ना कुल मिला के हमारी ये नहीं हो सकती, हमारी अभीरा हो सकती है, हमारी रूही नहीं हो सकती। कुल मिला के ना भाई रूही ना अभीरा को नुकसान पहुंचाने के बारे में अरमान को ब्लैकमेल करेगी, जहां पर अरमान रूही की बातों को सीरियस नहीं लेगा और ऐसे में रूही खुद ही अभीरा की जगह दुल्हन बनकर बैठेगी भी और अरमान से शादी करने के बारे में सोचेगी। और ये शादी ऑलमोस्ट होने ही वाली है। कुछ सूत्रों का ये मानना है कि जहाँ के अरमान और रूही की शादी हो जाएगी। ऐसे में इस शादी को फिर से तोड़वाना, एक लंबी कहानी को खींचना, शायद ऐसा तो नहीं है हमारे राजन शाही प्रोड्यूसर साहब की कहानी या मेकर्स और क्रिएटिव टीम कुछ ऐसा तो नहीं सोच रहे। क्या लगता है आपको दोस्तों? ये थी आज आपके पसंद शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़ी एक और बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को मेरा गाना अच्छा लगा, गाना अच्छा लगा लगे लगे भाई छोड़ो, वीडियो अच्छा लगा होगा मैं ये सोच रहा हूँ। यदि वीडियो अच्छा भी ना लगे, थोड़ा अच्छा लगा, थोड़ा भी ना लगे फिर भी लाइक कर दो भाई, इस पसीने को लाइक कर दो भाई, इस पसीने को लाइक कर दो। मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों बहुत आपके लिए अपडेट देने के लिए। और कहीं ना कहीं मैं आपका अपना होस्ट वेणु कुमार जल्दी एक और आपके अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने होऊंगा हाजिर। तब तक दोस्तों आप सभी को टाटा गुड बाय। और कमेंट के जरिए बताना ना भूले कि आप रूही के इस नए अवतार को लेकर कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं। क्या रूही इतने शांत तरीके से अभीरा अरमान की शादी होने देगी? आपको लगता है कि क्या वाकई अरमान रूही को सीरियस नहीं ले रहा है? क्या अरमान अभी भी रूही को नहीं जान पाया या फिर जानकर भी अनजान बनने की कोशिश कर रहा है क्योंकि वो रोहित की पत्नी है? ये भी एक बात हो सकती है। क्या लगता है आपको इस पूरे तमाम सीन को देखकर? अपना सुझाव कमेंट जरिए जरूर बताइएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।